हेलो स्टूडेंट्स, तो आइए हम लोग देखते हैं एक नया टॉपिक, नया चैप्टर, इकाई आठ का पार्ट बी, नाभिक। चैप्टर का नाम नाभिक है। रदरफोर्ड के अल्फा प्रकीर्णन प्रयोग से यह ज्ञात हुआ कि परमाणु के केंद्र पर अति सूक्ष्म भाग में संपूर्ण धनावेश व लगभग संपूर्ण द्रव्यमान उपस्थित रहता है, नाभिक कहलाता है। रदरफोर्ड एक अल्फा प्रकीर्णन प्रयोग किए थे। अब आप रदरफोर्ड के अल्फा प्रकीर्णन प्रयोग नहीं पढ़े तो हमारा पिछले वीडियो जाके आप देख सकते हैं, उसमें रदरफोर्ड के अल्फा प्रकीर्णन प्रयोग के बारे में है। तो क्या कहा रदरफोर्ड के अल्फा प्रकीर्णन प्रयोग में कि यह एक परमाणु है, इसके एकदम बीच में अति सूक्ष्म भाग है, इसी को सारा द्रव्यमान लगभग और लग सारा इसमें धनावेश इसी बीच में होता है और इसे ही हम लोग क्या कहते हैं, नाभिक। यानी कि नाभिक क्या है, धनावेशित केंद्र है और इसमें लगभग सारा द्रव्यमान इसी में होता है। अब है नाभिक का संगठन। नाभिक कैसे बना है उसके बारे में हम लोग देखेंगे। नाभिक के मूल दो कण होते हैं, है ना, दो ही मूल कण होते हैं, एक धनावेशित कण जिसे प्रोटॉन कहते हैं, तो नाभिक में या तो प्रोटॉन होगा, या उदासीन कण जिसे न्यूट्रॉन कहा जाता है, है ना, यानी कि न्यूट्रॉन भी होता है लेकिन उस पर कोई आवेश होता नहीं है। अब आप देख सकते हैं इसके आगे का टॉपिक है तत्वों का निरूपण। तत्वों को कैसे लिखा जाता है, कैसे प्रेजेंट किया जाएगा, इसके बारे में हम लोग को पढ़ना है। तो आइए देखते हैं तत्वों का निरूपण। देखिए तत्व को दो तरीके से लिखा जाता है, या तो आप ये जो X है ये तत्व का नाम होगा, जैसे हाइड्रोजन है तो यहाँ हाइड्रोजन लिखा जाएगा H, जैसे मान लीजिए कि कार्बन है तो C, फेरम है तो Fe लिखा जाएगा, और जो उसका Z है नीचे लिखा जाएगा, और यह Z क्या होता है, परमाणु संख्या या परमाणु क्रमांक। जैसे कार्बन छठे नंबर पे है तो सिक्स यहाँ होगा, और ऊपर क्या होता है उसका एटॉमिक द्रव्यमान, यानी कार्बन का जैसे एटॉमिक द्रव्यमान बारह होता है, तो आप देख सकते हैं, हम लिख के दिखा देते हैं, जैसे छह है और ये बारह है, तो इस तरह से लिखा जाता है। या फिर ऐसे भी लिख सकते हैं कि छह इधर रखे और बारह इधर रखे, तो ये दो तरीका से लिखने का है। यहाँ पे जेड क्या है, तो जेड है परमाणु संख्या, यानी कि कोई भी तत्व किस संख्या पर है, किस परमाणु क्रमांक पर है, वो जेड है। अब परमाणु संख्या किसके बराबर होता है, तो प्रोटॉन की संख्या और इलेक्ट्रॉन की संख्या, ये गलत यहाँ पे लिख दिया गया हुआ, इलेक्ट्रॉन की संख्या। तो देखिए जो भी परमाणु संख्या होगा, यानी कि यहाँ छह है कार्बन में तो छह प्रोटॉन होंगे और छह इलेक्ट्रॉन होंगे, समझ गए आप। और जो ए है वो है द्रव्यमान संख्या। तो अब देखो द्रव्यमान संख्या और इसी का नाम होता है परमाणु द्रव्यमान भी होता है, परमाणु द्रव्यमान, यानी कि किसी भी परमाणु का द्रव्यमान कितना होता है, तो जितना उसका द्रव्यमान संख्या होता है। परमाणु द्रव्यमान क्या होता है, तो प्रोटॉन की संख्या प्लस न्यूट्रॉन की संख्या। तो अभी आपने देखा था कि नाभिक में कौन होते हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो दोनों की संख्या, अगर कार्बन के नाभिक में छह इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन है तो छह प्रोटॉन न्यूट्रॉन भी होंगे, तो छह छह मिलकर द्रव्यमान संख्या कितना बन गया, बारह बन गया, ठीक है ना।
तो इसे सर न्यूट्रॉन की संख्या निकालना है तो आप देख सकते हो प्रोटॉन की संख्या इधर है प्लस में तो इधर आएगा तो क्या चाहिए हो जाएगा माइनस में। तो परमाणु द्रव्यमान में से प्रोटॉन की संख्या घटा लेंगे तो न्यूट्रॉन की संख्या हमको मिल जाएगा। तो न्यूट्रॉन की संख्या के लिए हम देख सकते हैं परमाणु द्रव्यमान का सिंबल ए होता है और प्रोटॉन की संख्या का सिंबल जेड होता है। तो इस तरह से हम लोग समझ गए। अब देखिए थोड़ा आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि सबका द्रव्यमान होता कितना है। तो प्रोटॉन का द्रव्यमान को एमपी से लिखते हैं और ये होता है one point six seven two six two into ten to the power minus twenty seven K G और एएमयू में अगर हम देखें तो one point zero zero seven two seven AMU. Neutron का द्रव्यमान कितना होता है? तो एमएन होता है और 1.675 गुना दस का पावर माइनस सत्ताईस के जी होता है और एएमयू में देखें तो 1.00866 यू होता है। इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान कितना होता है? तो 9.1 गुने दस का पावर माइनस इकतीस के जी और एएमयू में देखें तो 0.00005 ए। आप देख सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन का जो द्रव्यमान है लगभग जीरो के बराबर है। इसलिए आप उस समय देखे थे कि नाभिक में ही पूरे परमाणु का द्रव्यमान होता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन तो बाहर चक्कर लगाते रहता है। नाभिक में कौन होता है? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो इन्हीं दोनों का लगभग द्रव्यमान पूरे परमाणु का द्रव्यमान होता है। इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान तो लगभग शून्य के बराबर होता है, इसलिए यह कहा जाता है कि सारा द्रव्यमान जो है लगभग नाभिक में है। अब है हाइड्रोजन का परमाणु द्रव्यमान। हाइड्रोजन का क्या होता है? उसमें एक परमाणु होते हैं, एक प्रोटॉन होते हैं और एक ही इलेक्ट्रॉन होते हैं, उसमें न्यूट्रॉन नहीं होता है। तो इसमें 1.6736 गुना टेन का पावर माइनस ट्वेंटी सेवन के जी और लगभग कितना है? 1.00782 यू. तो एक प्रोटॉन के द्रव्यमान के बराबर लगभग हाइड्रोजन का द्रव्यमान होता है। अच्छा, एक यू कितने किलोग्राम के बराबर होता है? एक यू होता है one point six six zero five three nine गुना ten to the power minus twenty seven K G. तो आप इसको याद रखेंगे अच्छे से, है ना। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये समझ में आ गया होगा। अब आइए देखते हैं हम लोग नाभिक का वर्गीकरण। देखेंगे हम लोग क्या? नाभिकों का वर्गीकरण, ठीक है ना। तो आप नाभिकों का वर्गीकरण कैसे होंगे? अलग अलग प्रकार के नाभिक होते हैं, उनको हम वर्गीकृत करेंगे और वर्गीकृत करके उनका नाम होता है। एक होता है समस्थानिक, उसी को कहते हैं समप्रोटॉनिक या आइसोटोप्स। अब ये क्या आते हैं? एक ही तत्व के वे परमाणु जिनकी परमाणु संख्या समान परंतु परमाणु द्रव्यमान भिन्न भिन्न होते हैं, समस्थानिक कहलाते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो परमाणु संख्या है यानी कि जेड समान होगा, तो देखिए कार्बन 12, कार्बन 13, कार्बन 14 है, सबका परमाणु संख्या सिक्स सिक्स है और लेकिन परमाणु द्रव्यमान इसका 12 है, इसका 13 है, 14 है, तो ए का वैल्यू भिन्न भिन्न है, आप देख सकते हैं, और जेड का वैल्यू क्या है, सबका सेम है। तो ये, ये सब क्या कहलाएँगे? कार्बन के समस्थानिक। अब समस्थानिक के कुछ गुण यहाँ पे लिखे हुए हैं कि एक तत्व के सभी समस्थानिकों की परमाणु संख्या समान होती है, अतः इन्हें आवर्त सारणी में एक ही स्थान पर रखा जाता है। यानी कि अगर कोई तत्व का समस्थानिक है तो आवर्त सारणी में उसके लिए अलग से जगह नहीं बनेगा, क्योंकि सबका परमाणु क्रमांक क्या है, सेम है, तो इसलिए उसी जगह पे वो सारे समस्थानिक होंगे।
आगे है, जैसे मान लेते हैं कि कार्बन का आप देख सकते हैं कि कार्बन को आवर्त सारणी में कौन सा स्थान मिला है, छठा मिला है, तो कार्बन ट्वेल्व भी छठे पर होगा, कार्बन थर्टीन भी छठे पर होगा, कार्बन फोर्टीन भी छठे पर होगा। क्यों? क्योंकि सबका परमाणु संख्या समान है। अगला है कि एक तत्व के समस्थानिक के समस्थानिक गुण, रासायनिक गुण, रासायनिक गुण समान होते हैं जबकि भौतिक गुण भिन्न भिन्न होते हैं। तो आप देख सकते हैं कि कोई भी तत्व के समस्थानिक होंगे, जैसे कार्बन बारह, तेरह, चौदह है, तो सबके रासायनिक गुण क्या होंगे, समान, लेकिन भौतिक गुण भौतिक रूप से ये सब अलग अलग दिखेंगे। तो ये पहला हो गया प्रकार। अब दूसरा प्रकार है समभारिक। नाम में ही देख सकते हैं आप समभारिक। देखिए पहला का नाम क्या था, समस्थानिक। समस्थानिक मतलब सबका स्थान समान हो, और यहाँ पे क्या है, समभारिक। समभारिक का मतलब क्या होता है, सबका भार समान हो। वैसे तत्व जिनके परमाणु क्रमांक भिन्न भिन्न हो परंतु परमाणु द्रव्यमान, वही देखिए ना, परमाणु द्रव्यमान वही टोटल लगभग परमाणु के भार के बराबर होता है, समान हो, समभारिक कहलाता है। इसमें क्या होगा, ए भिन्न भिन्न हो जाएगा, सॉरी जेड भिन्न भिन्न हो जाएगा, लेकिन ए क्या होगा, सेम। तो आप देखो कार्बन फोर्टीन है, C six, C C six C fourteen और सेवन एन फोर्टीन नाइट्रोजन, देखिए दोनों का ए सेम है लेकिन दोनों का जेड क्या अलग अलग है। अब इसमें देखिए समभारिकों के रासायनिक एवं भौतिक दोनों गुण भिन्न भिन्न होते हैं। समस्थानिक में क्या था कि रासायनिक गुण समान लेकिन भौतिक गुण भिन्न, लेकिन इसमें क्या होता है कि दोनों गुण क्या होते हैं, भिन्न भिन्न होते हैं। अगला जो टॉपिक हमको पढ़ना है वो है समन्यूट्रॉनिक। <clears throat> देखिए ये क्या होता है, इसमें लिखा है ऐसे तत्व जिनकी परमाणु संख्या भिन्न भिन्न हो, परमाणु संख्या भी भिन्न भिन्न हो, तो देखिए आप परमाणु संख्या अलग अलग होगा, यानी जेड का वैल्यू अलग अलग होगा, और न्यूट्रॉन की संख्या समान होती है, समन्यूट्रॉनिक कहलाते हैं। लेकिन अगर परमाणु संख्या भिन्न भिन्न है तो वो तत्व भी क्या हो जाएगा, अलग अलग हो जाएगा, लेकिन उसमें न्यूट्रॉन की संख्या क्या होगी, समान होगी। आप देख सकते हैं इसमें कि जैसे देखिए ये सिक्स सी थर्टीन है, तो न्यूट्रॉन का संख्या आपको पता ही है कि न्यूट्रॉन की संख्या कैसे निकलेगा, तो न्यूट्रॉन का संख्या निकलेगा ए माइनस जेड, यानी कि तेरह माइनस छह यानी कि सात निकला इसमें। और इसमें भी देखेंगे न्यूट्रॉन की संख्या क्या हो जाएगा, तो ए माइनस जेड यानी कि चौदह माइनस सात यानी कि कितना निकला सात। तो आप देख सकते हैं परमाणु संख्या भिन्न भिन्न है लेकिन दोनों में कितने न्यूट्रॉन है, सात सात न्यूट्रॉन है। तो इसलिए इसको क्या कहा गया, सम न्यूट्रॉनिक, समान न्यूट्रॉन तो, और अंग्रेजी में इसको क्या कहते हैं, आइसोटोन्स। तो अब एक सिर्फ न्यूक्लाइड्स बचा हुआ है, आप उसको भी हम लोग क्या करते हैं कि देख लेते हैं। देखिए न्यूक्लाइड्स है, तो न्यूक्लाइड्स में आप देख सकते हैं संग क्या होता है न्यूक्लाइड, ऐसे तत्व जिनकी परमाणु संख्या और न्यूट्रॉन की संख्या समान होती है न्यूक्लाइड कहलाते हैं। अब आप देख सकते हैं जिसमें परमाणु संख्या यानी कि जो जेड हो वह बराबर किसकी हो, न्यूट्रॉन की संख्या के, है ना, न्यूट्रॉन की संख्या। अब आप निकाल के देख लो, इसमें बारह है छह, तो इसमें से घटाएँगे तो बारह माइनस छह कितना आएगा, न्यूट्रॉन की संख्या छह आएगा। इसमें सोलह में से आठ घटाएँगे फिर कितना आएगा, आठ आएगा।
बत्तीस में से सोलह घटाएँगे, कितना आएगा? सोलह आएगा। तो आप देख सकते हो सबका जेड जितना, इसका जेड उतना ही उतना ही न्यूट्रॉन का संख्या, इसका इतना उतना ही, इसका जितना उतना ही। तो इसमें देख सकते हो कि प्रोटॉन की संख्या और न्यूट्रॉन की संख्या, सीधी बात समझ लो, जिसमें प्रोटॉन की संख्या और न्यूट्रॉन की संख्या बराबर हो, वो न्यूक्लाइड कहलाते हैं। तो इसमें ऐसे में क्या होता है, प्रोटॉन भी बराबर होता है, न्यूट्रॉन भी बराबर होता है, इलेक्ट्रॉन भी बराबर होता है, तीनों संख्या आपस में बराबर होती है, जिसको न्यूक्लाइड कहते हैं। इस वीडियो में अभी इतना ही, आगे हम लोग देखेंगे, अब दिखा लिखा हुआ है नाभिक का आकार, इसको हम लोग पढ़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और वीडियोज को शेयर करें।